एक बच्चे ने पूछा है कि मैं शादी करने से डरता हूँ, लेकिन मुझे सेक्स करने का बहुत मन करता है, तो शादी के झंझट में फंसना ज़रूरी है क्या? अगर कोई आदमी सेक्स करना ही चाहता है तो। इंटेलिजेंट बच्चा है, सोच सकता है, केवल सेक्स के लिए शादी में नहीं जाना चाहता। आमतौर पे तो लोग सोचते भी नहीं ऐसा। हम जैसे लोग कहाँ सोचते थे यंग एज में। बचपन में होता था कि फटाफट शादी कर दें। इनफैक्ट बचपन में हम लोगों की सेक्सुअल एनर्जी को कंट्रोल करने के लिए शादी कराई जाती थी, लेकिन होती नहीं थी कंट्रोल। मेरी जान पहचान में अगर सौ लोगों की शादियां हुई हैं यंग एज में, तो उसमें से पचहत्तर लोग, सेवेंटी फाइव परसेंट लोग ऐसे हैं जो इधर उधर मुंह मारते हैं शादी के बाद भी। तो ये सवाल बहुत रेलेवेंट है, इस बच्चे के लिए नहीं, सबके लिए, कि शादी और सेक्स का क्या बहुत ज़रूरी है साथ में होना। लेकिन इस सवाल को पूछने वाले बच्चे ये चीज़ बहुत क्लियर हो जाए, बच्चे हो या बूढ़े हो या कोई भी हो, ये बहुत क्लियरली समझ जाएं कि ये सवाल शादी के बारे में नहीं है। ये सवाल एक तरह का लाइसेंस मांगना है सेक्स करने के लिए। हम कभी ये तो पूछते नहीं हैं कि मास्टरबेशन करने के लिए शादी करना ज़रूरी है क्या, या ब्लू फिल्म देखने के लिए शादी करना ज़रूरी है क्या। लेकिन यहाँ इन्वॉल्व है एक दूसरा बंदा, और जहाँ दूसरे लोग इन्वॉल्व होते हैं वहाँ पर दो लोगों की रजामंदी चाहिए। अब मैं लड़की से कहता हूँ भाई मुझे सेक्स करना है, लड़की बोलती ना, मैं तो अपने शरीर उसी को दूंगी जो मेरे साथ मेरे बच्चे को पालेगा, क्योंकि ये जिम्मेदारी तो लड़कियों की रहती है। नौ महीने तक अपने बच्चे में, अगर प्रेगनेंसी हो गई तो अपने गर्भ में अपने बच्चे को पालना, उसके बाद ज़िंदगी भर बच्चे को पालना। जो माँ फील कर पाती है वो एक लड़का नहीं फील कर पाता। बट सेक्स का सवाल अपने आप में आधा अधूरा सवाल है। जब हम ये सवाल पूछते हैं कि सेक्स करने के लिए शादी ज़रूरी है या क्या, तो हमको लगता है सेक्स मतलब कोई ऐसी एक्टिविटी, एक ऐसा इंसिडेंस जिसमें कुछ सेकंड के लिए मज़ा लिया फिर वो ख़त्म हो गया। लेकिन हम भूल जाते हैं कि इस लाइफ में कोई भी चीज़ जो हमारे साथ होती है, चाहे वो छोटी सी हो चाहे बड़ी हो, चाहे अच्छी हो चाहे ख़राब हो, ख़त्म नहीं होती है। हर चीज़ हमारा mind रिकॉर्ड करते जाता है।
हर चीज़ मेमोरी है। आप जब खाना खाते हैं तो सब्जियां काटने से पहले धोते क्यों हैं? क्योंकि उसके ऊपर कुछ गंदगी चिपकी रहती है। गंदगी क्या है? गंदगी वैसे कोई गंदगी नहीं है, मिट्टी, कीचड़, वो ज़मीन है, वो तो सब्जी के लिए अच्छी है, तभी सब्जी उसमें ग्रो होती है। आप पत्थर के ऊपर या फ्रिज में रख के बीज को सब्जी नहीं बना सकते, उसी मिट्टी की मदद से वो सब्जी सब्जी बनती है। लेकिन जब हम खाते हैं उस समय हमको जो इम्पल्स चाहिए वो प्योर सब्जी का चाहिए, बिकॉज वो सब्जी हमारे बॉडी में जाकर के एक मेमोरी क्रिएट करती है, एक इम्पल्स देती है कि इसको पचा लो। लेकिन मिट्टी जो उसके साथ में आती है, जो हमारे और आपके हिसाब से गंदगी है, वो जब हमारे बॉडी में जाती है तो एक रॉन्ग मेमोरी है। मैं कहना क्या चाहता हूँ, कोई भी इंसिडेंस अगर आप सेक्स करना चाहते हैं तो एक सिंपल मासूम सा इंसिडेंस नहीं है, वो अपने आप में इसी तरह का इंसिडेंस है जैसे सब्जी और मिट्टी या बर्तन। आप चाय पीते हैं तो जूठे बर्तन में चाय क्यों नहीं पीते? जूठे में क्या पता क्या दिक्कत है, जूठे में घिन आती है, एक इमोशनल डिस्कस्ट आता है। ये साफ सफाई का कॉन्सेप्ट कहाँ से आया इंसानों की लाइफ में? जब आप ये क्वेश्चन पूछते हैं कि shadi zaruri hai, इसको थोड़ा उल्टा करके पूछिए तब शायद आपको समझ में आ जाए कि ये सब चक्कर किस लिए। आप ये पूछिए, जिन लोगों ने भी शादी के कार्यक्रम को चालू किया होगा पहली बार, वो क्यों, क्या पीछे वजह होगी? क्या यंग जनरेशन को टॉर्चर करने के लिए ये सब किया गया है? सारी दुनिया में सारे जीव जंतु, सारे जानवर बिना शादी के आराम से रहते हैं, किसी के साथ भी कोई भी सेक्स करता है। इंसानों के बीच में क्या खुराफात हो गई कि वो लोग शादी करके तब सेक्स करवाते हैं। तो इसको ऐसे भी देखिए कि इंसान घर क्यों बनाते हैं, इंसान बर्तन साफ करके खाना क्यों खाते हैं, इंसान कपड़े क्यों धोते हैं, कपड़े पहनते ही क्यों हैं, इन सब के पीछे कोई वजह है? खाली मॉरल्स, ताकि लोग एक दूसरे से शर्म करें, इसके पीछे कोई वजह है? आदमी हाथ जोड़ता है क्यों? इसके पीछे कोई वजह है? सेक्स बहुत से लोग करते हैं, लेकिन इंसान सेक्स के पहले शादी को कंपलसरी करने की कोशिश करते हैं, इसके पीछे क्या वजह होगी? क्योंकि जिन लोगों ने भी इस तरह की चीज़ें खोजी उनको एक चीज़ खास पता चली कि आदमी केवल एक स्टैटिक ह्यूमन टिश्यू नहीं है, हड्डी और मांस का पुतला नहीं है। जानवर से अलग है इंसान। आदमी एक जर्नी है। जर्नी समझते हैं क्या होता है? जर्नी एक जगह से चलना, दूसरी जगह पर पहुंचना, ठीक।
जब पैदा होता है और जब मरता है एक आदमी, तो कहीं ना कहीं से चल के कहीं ना कहीं पहुंचता है। बट रैंडम नहीं है ये, ऐसा नहीं है कि यहाँ चले और वहाँ पहुँच गए। वो जिस कंडीशन में है उससे बेहतर इवॉल्व्ड स्टेट में पहुंचता है। अगर वो इसके प्रति कॉन्शियस है, अगर मैं जानता हूं कि यस मैं इसलिए पैदा हुआ हूं ताकि मैं जितना भी जैसा भी आदमी हूं उससे कहीं ज़्यादा बेहतर, और बेहतर का मतलब ये नहीं कि मेरे पास पैसा हो और मैं एंजॉय करके ढेर सारी प्रॉपर्टी बना करके मरूं। बेहतर मतलब ये नहीं, बेहतर का भी बहुत क्लियर डेफिनेशन दिया है ऋषि मुनियों ने। मरते समय काम रहना, शांत रहना, कि जब मौत आए तो हम उसमें ऐसे घुस सके जैसे आराम से सोते हैं। अभी परसों नरसों मैंने वीडियो देखा जिसमें माँ की डेथ हुई है, मंजुलिका माँ की। तो बता रहे थे, मानस बाबा बता रहे थे कि वो जब शरीर छोड़ के जा रही थी तो she was very काम, कोई डिस्टर्ब नहीं थी बिल्कुल। उनकी सबसे पहले एक ब्रेन में इन्फाक्ट हो गया था तो आवाज़ चली गई थी। दो तीन दिन में आवाज़ रिवाइव हो गई, उसके बाद पाँच या छठे दिन उनकी हार्ट फेल हो गया and she died. But she was not upset. आमतौर पे देखो जब लोग परेशान होते हैं, मरने वाले होते हैं, तो कितना चिल्लाते हैं, चीखते हैं। क्यों? क्योंकि उनको ज़िंदगी भर अपनी इवॉल्व स्टेट के लिए, अपनी काम स्टेट के लिए तैयारी नहीं की। क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है कि आप जब पैदा होते हैं और जब खाना खाते हैं, जब कपड़े पहनते हैं, लोगों से मिलते हैं, आप किस करते हैं, किसी को हक करते हैं, किसी के साथ सेक्स करते हैं, किसी का शादी करते हैं, बच्चा पैदा करते हैं, बच्चे को बड़ा करते हैं, बच्चों की शादी करते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें आपकी लाइफ की जर्नी का पार्ट है। और लाइफ की जर्नी यहाँ से लेकर के इससे बेहतर स्टेट में होने वाली जर्नी है। और अगर आप इसके प्रति कॉन्शियस नहीं हैं, तब आप जो कुछ भी करते हैं, चाहे सेक्स करते हैं, एक के साथ करते हैं, सौ के साथ करते हैं, शादी के साथ करते हैं, शादी के बिना करते हैं, आप जो फाइनल प्रोडक्ट बन के निकलेंगे at the end of the life, वो पता नहीं क्या रहेगा। नाली कैसे बनती है? नाली में जो कचरा होता है कैसे बनता है? वो कॉन्शियसली नहीं बनता है। उसमें कोई भी आदमी कुछ भी फेंकता रहता है, इकट्ठा होकर के जो कचरा है उसको हम नाली बोलते हैं। लेकिन वहीं पर एक फ्रिज या किचन कैसे बनता है? उसमें चुन चुन के अच्छी अच्छी चीज़ें, साफ़ सुथरी चीज़ें, फ्रेश चीज़ें इकट्ठे करके आदमी रखता है ताकि उसको फिर से खा सके। तो आपको अपने आप से पूछना होगा कि आपकी सेक्स कॉन्शियस है, चुनकी की गई है, आपको पता है कि नहीं पता है कि इस सेक्स के बाद एक मेमोरी क्रिएट होगी आपकी बॉडी में। आप किसी को टच करते हैं, किसी को अपने लिप्स से टच करते हैं, उस आदमी की और आपकी लाइफ में एक मेमोरी क्रिएट होगी और वो मेमोरी या तो आपको हेल्प करेगी इवॉल्व बनने में, एनलाइटेंड बनने में। एनलाइटमेंट का कंफ्यूजन मत करिएगा। एनलाइटमेंट मतलब आप एक ऐसी स्टेट में होंगे जहां पर कोई भी परिस्थिति आपको डिस्टर्ब नहीं करेगी। तो क्या आपकी सेक्स, जो कि बिना शादी के आप करना चाहते हैं इसलिए आप ये सवाल पूछ रहे हैं, आपको हेल्प करेगी आगे फ्री होने में या बांधेगी?
हमको लगता तो है कि बांधेगी नहीं, फ्री करेगी, क्योंकि सेक्स कर लिया तो फ्री। इसलिए तो ओशो जैसे लोग बोलते थे सेक्स कहाँ जहां करने का मन हो करो, कम से कम लोगों को लगता तो यही था। आपको छोटी छोटी चीजें बांधती है, पता है आपको? आप घर के बाहर कोई पिल्ला मिल जाए, उसको खाना खिलाना शुरू कर दीजिए, उसको एक दिन उसके साथ घूम लीजिए, पाँच दिन में, एक हफ्ते में आपको उसके साथ अटैचमेंट हो जाएगा। और जब दुखी हो, मरेगा, क्योंकि कुत्ते तो इंसानों से कम ज़िंदगी जीते हैं, वो मर जाएगा तो आप दुखी होंगे, और वो दुख आपको फ्री होने में हेल्प करेगा। पतंजलि योग सूत्र में डिटैचमेंट नाम का एक स्टेप बताया गया है आठ स्टेप्स में। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार मतलब डिटैचमेंट। उसके बाद बताया गया धारणा, ध्यान, समाधि। समाधि वो स्टेज है जिसमें आप फ्री होते हैं। डिटैचमेंट क्यों? क्योंकि नॉर्मल लाइफ जो इंसान की है या सबकी है वो अटैचमेंट वाली है। हर चीज़ अटैचमेंट क्रिएट करती है और अटैचमेंट क्रिएट करती है, और सेक्स आप करिए तो अटैचमेंट होगा, लेकिन डिटैचमेंट वो गुत्थी है जिसके ज़रिए आप फ्री हो सकते हैं। तो क्वेश्चन ये नहीं है कि शादी के लिए सेक्स ज़रूरी है कि नहीं, क्वेश्चन ये है कि आप जब किसी के साथ जुड़ेंगे किस लिए जुड़ रहे हैं? खाली फिजिकल लेवल पे जुड़ने के लिए, ये दिखाने के लिए मैं बहुत बड़ा स्टड हूँ, मैं सेक्स कर सकता हूँ, वो तो आपसे बेहतर जंगल के जानवर कर सकते हैं और करते ही हैं। ठीक है, अगर आप ये डिफिनेशन मान लीजिए कि हम जंगली जानवर, बस तब कोई दिक्कत नहीं है। और हैं हज़ारों जंगली जानवर हैं, लोग गिनते हैं हम कितनी बार सेक्स कर रहे हैं। लेकिन अगर आप हल्का सा भी अवेयर हैं, हल्के से भी कॉन्शियस हैं, अगर आप इस तरह का सवाल पूछ रहे हैं तो मुझे लगता है आप कॉन्शियस हैं। तो ये मत पूछिए क्यों शादी क्यों करें हम सेक्स करने के लिए, ये पूछिए सेक्स क्यों करता है आदमी, शादी क्यों करता है, अपने आप को कॉन्शियसली किसी के साथ क्यों बांधता है। आप ये तो पूछते हैं ना लोग एक्सरसाइज क्यों करते हैं, नहाते धोते क्यों हैं, आपको पता है ना ये सब चीज़ क्यों करते हैं। ऐसे ही एक Spiritual लाइफ की एक बेस होती है जहां पर किसी भी इंसान के साथ वो नहीं जुड़ना चाहता। जैसे मुझसे कोई मिलता है, मुझसे कहता है कि कुछ पैसे ले लीजिए, मैं नहीं लेता हूं। हर चीज़ के साथ फिजिकल वर्ल्ड इन्वॉल्व है। मुझे केवल वो चीज़ें चाहिए जो, जो मुझे याद दिलाएं फ्रीडम की।
आपने वो सुना है ना जनुगा की quotation, the self unfolds its full essence him alone who applies his self to the self. Self मतलब आत्मन, अनफोल्ड करती है, दिखाती है अपना पूरा एसेंस केवल उसी को जो इंसान अपने आप को उस आत्मन के लिए पूरी तरह से डेडिकेट कर देता है। Self unfolds its full essence him alone who applies himself to the self. वो अप्लीकेशन है। जब मैं सेक्स करता हूं तो एक बंदा जिसको मैं आत्मन मान रहा हूं, गॉड मान रहा हूं, उसके साथ मैं अप्लाई कर रहा हूं, तो एक से ज्यादा नहीं होना चाहिए। जब आप एक से ज्यादा लोगों के साथ सेक्स करते हैं, अगर आप शादी करते हैं तो आप ये बोल रहे हैं कि नहीं, मैं इस पूरी लाइफ को आपके साथ बांध के रखूंगा, मैं छोड़ के नहीं जाऊंगा। और आप ये, ये कॉन्ट्रैक्ट, कागज का टुकड़ा कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। पुराने ज़माने में लोग शादी करते थे केवल एक सूरज को या एक नदी को या एक पेड़ को मान के कि इनकी प्रेजेंस में मैं तुम्हें अपनी धर्म पत्नी मानता हूं। धर्म पत्नी या धर्म पति, धर्म जानते हैं क्या होता है? धर्म का मतलब है स्पिरिचुअलिज्म। मैं तुम्हारी देखभाल करूंगा, मैं तुम्हें बच्चे को, हमारे बीच में जो बच्चा होगा उसको एक ऐसा स्टेटस दूंगा कि वो अकेला ना महसूस करे। आप सोचिए, अगर आप सेक्स करते हैं, जैसे कि हमारे पास कितनी बच्चियां आती हैं, वो प्रेग्नेंट हो जाती हैं बिना शादी की ही। जब आप शादी करते हैं तो आप ये बोलते हैं कि मैं तुम्हें लावारिस नहीं छोड़ूंगा, मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा। आपके लिए सेक्स केवल सेक्स नहीं है, आपके लिए सेक्स मतलब अपने आप को पूरी तरह से डेडिकेट करना किसी एक के लिए। अगर आप दो के लिए डेडिकेट करना चाहें तो, तीन के लिए करना चाहें तो, इसका मतलब आप कंफ्यूज्ड हैं। आप सोच रहे हैं डेडिकेशन के वर्ड में, शब्द है आपके डेडिकेशन, लेकिन आप केवल कर रहे हैं सेक्स की चीज़ें। जैसे बहुत से लोग होते हैं ना, बोलते बहुत अच्छा अच्छा है, लेकिन जब करते हैं तब पता चलता है कुछ और है। डेडिकेशन क्या है, ऑनेस्टी क्या है, गुडनेस क्या है, जब ये सब सवाल पूछेंगे ना तो आप भूल ही जाएंगे। आप कहेंगे बॉस मुझे नहीं घुसना है, मुझे सेक्स से दूर रहना है अभी, क्योंकि मैं जानना चाहता हूं ये सब चीज़ें क्या हैं जो फ्री करती हैं। ये सब चीज़ें फ्री करती हैं क्योंकि इस दुनिया में कंपटीशन है, जेलेसी है, सेक्स है, मिजरी है, फ्रस्ट्रेशन है। ये सारी की सारी चीज़ें इसीलिए है क्योंकि हम सब एक दूसरे से छीना झपटी करते हैं। आदमी को औरत से उसकी बॉडी चाहिए और कुछ एक्सपीरियंसेस चाहिए, बस, बाकी कुछ नहीं चाहिए, लेकिन साथ में साथ मिलेगी आपको पेन और मिजरीज। और जो कुछ आपने उससे लिया है तो वो भी आपसे लेगी, और ये खेल चलता रहेगा जन्मों जन्म तक।
लेकिन शादी क्या है, मैं चाहता हूं कि आप किसी और से मत पूछिए शादी क्या है, अपने आप से पूछिए कि वो क्या चीज़ है जिसके लिए आप अपने पूरे mind को, अपने पूरे mind को चाहते हैं कि पूरी तरह से एक जगह डेडिकेट हो जाए, एक पर्सन के लिए। एक ऐसा mind होगा जिसके मन में कोई डिस्ट्रैक्शन आता ही नहीं। कैसे कैसे वर्ड लोगों ने खोजे हैं, पतिव्रता, पत्नी व्रता, ये कोई गंदे वर्ड नहीं है। जिन्होंने भी ये वर्ड खोजे होंगे उन्होंने देखा होगा कि एक, एक बहुत ही कॉन्सेंट्रेटेड पर्सन है। कोई पेंटिंग करता है ना, ड्राइंग करता है, पेंटिंग करता है, गाना गाता है, तो ये लोग सधे हुए लोग होते हैं। जैसे मैं गाना गाऊं तो सुर ज़रा सा भी, ज़रा सा भी इधर उधर चले गए तो फिर ठीक करने का मन करता है। ऐसे ही जब एक आदमी एक औरत के साथ लाइफ पार्टनर का तरीका से जुड़ता है, लाइफ पार्टनर के तरीके से जुड़ता है, तो ज़रा सा किसी और का ख्याल आया तो उसको लगता है नहीं यार ये मज़ा नहीं आया, mentally let me come back. इसीलिए लोग साधु शब्द, सोचिए किसी और लैंग्वेज में साधु शब्द नहीं है। साधु मतलब जो अपने mind को सधने में एंजॉय करता है। तो जो बच्चा ये पूछ रहा है सर शादी क्यों ज़रूरी है सेक्स के लिए, बेटा तुम्हारे लिए बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। लेकिन अगर तुम अपने आप को कुछ ऐसा चीज़ करना चाहते हो जिसका कुछ मतलब हो, मीनिंगफुल हो, तब शादी तुम्हारे लिए बहुत हेल्पफुल हो सकती है। जैसे किसी पेशेंट का पैर फ्रैक्चर हो तो उसको प्लास्टर लगाते हैं, हड्डी के अंदर में नेल्स लगाते हैं, क्यों? ताकि वो हड्डी एक वही जगह पर रहे। ऐसे ही शादी तुम्हें एक बंदे के साथ हेल्प करेगी अपने आप को जोड़ने में, लेकिन तुम्हें हेल्प तभी करेगी जब तुम हेल्प चाहते हो। जब तुम खाली सेक्स चाहते हो तब नहीं। अगर आप किसी के पैर को तोड़ना चाहते हैं तब प्लास्टर लगाएंगे क्या उसे? अगर खाली आपको सेक्स ही चाहिए, खाली एक तरह का, खैर आपका डेफिनेशन ही बिगड़ा हुआ है ना, आपके हिसाब से आप खाली एक आदमी हैं बस। लेकिन सेजेस ने, जिन्होंने भी खोजा पहली बार सेक्स को, मुझे मुझे बड़ी खुशी है कि किसी ने पूछा ऐसा कि शादी क्यों। पाँच हजार साल पहले किसी ने ये कॉन्सेप्ट ऐड किया दुनिया में कि शादी। अब सब दुनिया के भर के लोग, लड़के लड़कियां सब परेशान हैं कि शादी क्यों, शादी क्यों, इट्स गुड. ये तो ऐसे ही हो गया जैसे कि बच्चे आजकल के स्कूल के बच्चे परेशान होते हैं पढ़ाई क्यों, पढ़ाई क्यों। लेकिन आपको पता है ना, पढ़ाई की वजह से ऑलमोस्ट फिफ्टी ईयर्स का आदमी ग्रोथ कर लेता है। आपको अपने आप को देखिए और एक बच्चे को देखिए, इसके साथ बैठ करके आप एनाटॉमी की बुक पढ़ रहे थे, उसको इंग्लिश नहीं आती, वो तोड़ तोड़ के इंग्लिश के शब्द जोड़ता है, काम आपसे ज़्यादा करता है, लेकिन उसको इंग्लिश नहीं आती। केवल दस पंद्रह साल की पढ़ाई की वजह से आप उस बच्चे से पचास साल आगे चले गए।
ऐसे ही जो भी आदमी ये सवाल पूछेगा, शादी क्या है, पवित्रता क्या है, और इसलिए नहीं क्योंकि उसको किसी और को दिखाना है, इसलिए क्योंकि वो जानना चाहता है एक state of piousness, state of concentration, state of समाधि, उसके लिए हर चीज़ सपोर्ट करेगी। और उसके लिए सेक्स सेक्स नहीं होगा, उसके लिए सेक्स एक गिफ्ट होगा जो किसी और को देगा। और जो ये पूछ रहा है शादी क्यों, वो पूछ रहा है भैया मुझे चोरी करना है, बैंक में पैसा क्यों रखा है, फ्री छोड़ दो मैं उठा के ले जाऊं। और जो ये सवालों को मनन करता है फिर उसकी क्वालिटी सेम नहीं रहती, वो आदमी बदल जाता है। दोस्तों, ज़नोगा बेसिक और एडवांस कोर्स इस समय spirituality का ऑनलाइन का सबसे पावरफुल कोर्स है। अगर आप Business करना चाहते हैं और लॉन्ग टर्म Business करना चाहते हैं, अपनी मिस्टेक्स को कम करना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट को फालतू बर्बाद नहीं करना चाहते हैं, तो सबसे पहले WBX world class business execution course करना है। बहुत जल्दी हम लोगों का decision making university बनने वाली है। क्यों? क्योंकि डिसीजन हर छोटे छोटे और बड़े बड़े लेवल पे हम करेंगे, करते हैं और मिस्टेक करेंगे उसमें। तो इसलिए BDM बिना ज्वाइन किए डिसीजन के एक्सपर्ट्स नहीं बनेंगे आप। SPMT की इतनी ज़्यादा डिमांड हुई मेरे लिए, इतने बच्चों ने मुझे कहा सर ब्रह्मचर्य के बारे में पढ़ाइए, कि हम लोगों ने एक बहुत पावरफुल कोर्स बनाया है जिसमें आप सेक्सुअलिटी के साथ इतने गहराई से अपने mind को एक्सप्लोर कर पाएंगे जो कोई और कोर्स नहीं करा सकता। Parenting बच्चे की जीनियस को बचा के रखेगा, उसको ग्रो करने में हेल्प करेगा। बहुत सटल और बहुत यूनिक कोर्स है SPPT। Relationship को बेहतर बनाने के लिए है limitless, husband wife, girlfriend boyfriend के रिलेशनशिप को रिन्यू करेगा वो। इसके अलावा हमने दो और नए कोर्स स्टार्ट किए हैं। बात करें कम्युनिकेशन का, इससे पावरफुल कोई कोर्स इस समय ऑनलाइन में है नहीं। और आखिरी में नई technology AI for CEOs आपके लिए बहुत जल्दी आ रही है। इस नंबर पे व्हाट्सएप करके मालूम कर लीजिए और अपना सबसे पहले जो हंड्रेड लोग ज्वाइन करेंगे उस कोर्स को, उनके लिए बहुत HEAVY DISCOUNT है। और सारे courses ज्वाइन करना है तो ऑब्वियसली वो ये नंबर है, इस पता चल जाएगा। ठीक है, नमस्कार।